Hello friends, welcome back. चलिए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट चैप्टर PART 10 में, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं anti defection law के बारे में। Anti defection law ये खास करके डिफेक्शंस को रोकने के लिए आया था। डिफेंशन, डिफेक्शन मतलब जब नाइनटीन एटीज़ का जो समय था, इस समय आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा कि एक पार्टी से लोग दूसरे पार्टी में फेरबदल करते रहते थे, ठीक है। तो मेनली ये हुआ करता था पावर को गेन करने के लिए। तो इस चीज़ को रोकने के लिए ये, ये आपको एक्ट यहाँ पर लाया गया। तो इसके तहत फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1985 हुआ, जिसके तहत ये anti defection law आया, ठीक है। तो इसमें देखेंगे जो एमपी है और जो एमएलए है, इनके एक पार्टी से दूसरे पार्टी में जान जो ये जाते थे, जब मन करे तब जाते थे। इसकी वजह से पॉलिटिकल जो इनस्टेबिलिटी थी ये हमारे कंट्री में आ गई थी। तो इस चीज़ को रोकने के लिए ये अमेंडमेंट लाया गया था, forty second amendment, sorry fifty second amendment act 1985। इसके अलावा आप अगेन देखेंगे कि नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट जो 2003 में किया गया था, इसमें भी एक चेंज किया गया। इसमें स्प्लिट ऑफ पार्टी के को ऐड किया गया। इसमें यह कहा गया कि अगर एक पार्टी में से 2/3 मेंबर हट के किसी दूसरी पार्टी को ज्वाइन करते हैं, ठीक है। अगर मान लीजिए कि एक पार्टी जिसमें 100 मेंबर्स हैं, तो इसका 2/3 मेंबर क्या होगा, इसका 2/3 मेंबर आपको करीब 66 या 67 हो जाएगा, ठीक है। तो अगर इतने मेंबर इस पार्टी से टूट के किसी दूसरी पार्टी में मिल जाते हैं, तब वैसे केस में anti defection law लागू नहीं, नहीं होगा, उन पर अप्लाई नहीं होगा, ठीक है। तो ये ऐड किया गया था प्रोविजन नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट 2003 के द्वारा। ओके, नाउ अब यहाँ पर ये चीज़ें बताई गई हैं कि कौन-कौन से प्रोविजंस हैं जिनके बेसिस पर एमपी या एमएलए जो होते हैं वो डिसक्वालीफाई होते हैं डिफेक्शन के रिलेटेड मुद्दे पर, ठीक है। एमपी एंड एमएलए डिफेक्शन के ग्राउंड पर कौन-कौन से प्रोविजंस से ये डिस्क्वालीफाई होते हैं। अगर कोई एमपी, तो यहाँ पर एमएलए भी होगा, एमपी के साथ साथ एमएलए भी किसी पॉलिटिकल पार्टी से बिलोंग करते हो और वो इलेक्टेड हो गए हों, यानी कि पार्लियामेंट में पहुँच गए हों या फिर कोई भी स्टेट का लेजिस्लेटिव काउंसिल हो या असेंबली हो, वहाँ पर हो, ठीक है। तो अगर ये इलेक्ट होने के बाद अपनी पार्टी को छोड़ दे, अपनी पार्टी के मेंबरशिप को छोड़ दे, तो इस केस में भी anti defection law लगेगा, ठीक है।
दूसरी चीज़, आपको व्हिप पता होगा, पार्टी जो होती है वो व्हिप जारी करती है। व्हिप एक तरीके से डायरेक्शन या ऑर्डर होता है। तो अगर कोई मुद्दे पर या फिर बिल पर किसी को वोटिंग करनी है तो पार्टी यहाँ पर व्हिप जारी करती है, डायरेक्शन या ऑर्डर जारी करती है कि उस पार्टी के जितने भी मेंबर होंगे वो सभी उस बिल के फेवर में करें या फिर अगेंस्ट में करें, जैसा उनका मन हो। ठीक है, तो अगर कोई मेंबर अपनी पार्टी के द्वारा दिए गए डायरेक्शन या ऑर्डर या व्हिप के अगेंस्ट जाके वो वोटिंग करता है या फिर वो वोटिंग से एब्सटेन रहता है, ठीक है। अब मान लीजिए कोई पार्टी है, इसने कहा कि सभी मेंबर्स को वोटिंग के दिन प्रेजेंट रहना है असेंबली में या फिर पार्लियामेंट में, अगर कोई मेंबर एब्सेंट हो गया तो उस केस में भी यहाँ पर आपको ये लगेगा, एब्सेंट हो गया उस केस में भी, या फिर इसने दूसरी पार्टी को वोट दे दिया, ठीक है, यानी कि और अपने पार्टी के ऑर्डर के अगेंस्ट जाके किसी दूसरी पार्टी को इसने वोट दे दिया, तो दोनों केस में यहाँ पर anti defection law लगेगा। लेकिन यहाँ पर एक प्रोविज़न ये है कि अगर पंद्रह दिन के दिन वो पार्टी उसे माफ़ कर देती है, पार्डन कर देती है, तो फिर ये लॉ उस पर अप्लाई नहीं होगा। ठीक है। इंडिपेंडेंट मेंबर, अब कुछ इंडिपेंडेंट मेंबर भी होते हैं जिसको हम निर्दलीय कहते हैं, ये लोग भी चुन के जाते हैं। तो जब कोई भी इंडिपेंडेंट मेंबर इलेक्ट होने के बाद अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन कर ले तो भी इन पर ये डिफेक्शन, anti defection law लगेगा। कुछ लोग नॉमिनेट भी होते हैं, तो जो नॉमिनेटेड मेंबर होते हैं अगर छः महीने के बाद, ठीक है, after the expiry of six month अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी की ज्वाइन करते हैं तो ये डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे on the basis of defection. लेकिन अगर ये छः महीने से अंदर में ही किसी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन कर लेते हैं तब इन पर ये anti defection law नहीं लगेगा, यानी कि छः महीने छः महीने के अंदर ये पार्टी ज्वाइन कर सकते हैं, उसके बाद करेंगे तो फिर ये डिस्क्वालीफाई हो सकते हैं एंटी डिफेक्शन प्रोविजंस के बेसिस पर। एक्सेप्शंस हैं यहाँ पर, तो दो तरीके के एक्सेप्शंस देखने को मिलेंगे। तो जैसा मैंने एक पहले बताया कि अगर कोई पार्टी से एटलीस्ट टू थर्ड मेंबर्स split हो गए किसी दूसरी दूसरी पार्टी को ज्वाइन करते हैं तो उस केस में भी ये आपका anti defection law लागू नहीं होगा। दूसरी चीज़, अगर कोई स्पीकर हो, ठीक है, जैसे कि आपको लोकसभा में स्पीकर होते हैं या फिर जो असेंबलीज होती हैं स्टेट असेंबलीज, वहाँ पर भी स्पीकर होते हैं। तो स्पीकर एक्चुअली क्या होता है कि ये मेंबर ही होता है, लोकसभा का मेंबर ही होता है या फिर असेंबली का मेंबर ही होता है, क्योंकि मेंबर ही अपने में से एक को स्पीकर चुनते हैं। तो जब ये मेंबर स्पीकर बनने के बाद अपनी पार्टी से रिजाइन कर दे, ठीक है, और दोबारा वो जब स्पीकर के पद से हट जाए उसके बाद ये अपनी पार्टी को दोबारा ज्वाइन कर सकता है। तो इस केस में स्पीकर बनने के बाद जब अपनी पार्टी से रिजाइन करता है तो इस केस में anti defection law नहीं लगेगा, क्योंकि यहाँ पर इसलिए ये रिजाइन करते हैं ना क्योंकि ताकि ये पार्टीशन वाला काम ना हो पाए, किसी पार्टी को फेवर ना कर पाए, ठीक है। तो एक कन्वेंशन है कि इनको कर देना चाहिए ताकि किसी पार्टी, जिस रूलिंग पार्टी है तो अगर रूलिंग पार्टी से बिलोंग करते हैं तो उनकी तरफ इनका फेवर ना हो पाए, ठीक है। तो इन दो केसेस में anti defection law नहीं लगता है। Now next, who decides on the disqualification. यहाँ पर प्रेसिडेंट ऑफिसर हाउस का डिसाइड करेगा कि किस पर anti defection law लगना है या नहीं लगना है। तो प्रेसिडेंट ऑफिसर कौन होता है? हमें पता है कि लोकसभा या स्टेट की असेंबली हो वहाँ पर स्पीकर होते हैं, ठीक है। स्पीकर ना हो तो डिप्टी स्पीकर होते हैं, वो अलग मैटर ही है। अगर ये राज्यसभा हो तो राज्यसभा में आपको पता है चेयरमैन होते हैं, ठीक है। तो ये सब प्रेसिडेंट ऑफिसर होते हैं अपने अपने हाउस के। तो जिस हाउस का मामला होगा उस हाउस में ये प्रेसिडेंट ऑफिसर डिसीजन लेते हैं कि डिस्क्वालीफाई करना है या नहीं करना है, ठीक है। तो हमने एक पहले भी पढ़ा हुआ था, आरपी एक्ट के बारे में पढ़ा हुआ था, आरपी एक्ट 1951 के बारे में पढ़ा था। मैंने आपको बताया था कि ये जो मेंबर्स होते हैं इनका डिस्क्वालिफिकेशन दो तरीके से होता है। ये डिस्क्वालिफिकेशन दो तरीके से होता है। एक होता है RPA act, representation of people act sorry 1951 के द्वारा, और एक होता है anti defection law के द्वारा, ठीक है। आरपी एक्ट 1951 के द्वारा जो डिस्क्वालिफिकेशन होता है मेंबर्स का, यहाँ पर ये डिसाइड करते हैं प्रेसिडेंट विद जो हमारा इलेक्शन कमीशन होता है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, उसके साथ कंसल्ट करके ये प्रेसिडेंट डिसाइड करते हैं डिस्क्वालिफिकेशन का काम। लेकिन जो एंटी डिफेक्शन के थ्रू डिस्क्वालिफिकेशन होता है, यहाँ पर जो प्रेसिडेंट ऑफिसर होते हैं उस रिस्पेक्टिव हाउस के, ये डिसाइड करते हैं कि डिस्क्वालीफाई करना है या नहीं करना है, ठीक है। तो दो तरीके से होता है, इनको थोड़ा ध्यान रखिएगा, अंतर है इसमें। ओके, अब इसमें क्या था कि पहले ये कहा गया ओरिजिनल हमारा जो, अब इसमें ये है ना कि जो प्रेसिडेंट ऑफिसर है उनका जो डिसीजन होता है वो फाइनल होगा। और इसमें पहले ये भी व्यवस्था थी कि इनके डिसीजन को किसी कोर्ट में क्वेश्चन नहीं किया जा सकता, कोर्ट में चैलेंज नहीं किया जा सकता। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने किहितो होलाहन केस जो कि 1993 में आया था, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, यानी कि यहाँ पर प्रेसिडेंट ऑफिसर के डिसीजन के अगेंस्ट यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट में आप रिव्यू, सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में आप जुडिशियल रिव्यू के लिए जा सकते हैं, यानी कि कोर्ट यहाँ पर जुडिशियल रिव्यू कर सकता है प्रेसिडेंट ऑफिसर के डिसीजंस को।
ठीक है, क्योंकि एस, क्योंकि ये जो प्रेसिडिंग ऑफिसर का ये जो प्रोसीडिंग होता है ना, ये जो anti defection law जो लगता है और ये जो प्रोसीडिंग होती है, ये एक ट्रिब्यूनल की तरह यहाँ पर काम करता है, यहाँ पर प्रेसिडिंग ऑफिसर, यानी कि एक तरीके से ये क्वासी जुडिशियल प्रोसीडिंग हो गई। इसलिए इस चीज़ को क्या है कि कम्प्लीटली हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के डोमेन से बाहर नहीं किया जा सकता। ओके, कुछ नोट्स यहाँ पर यह बताया गया है कि anti defection law, ठीक है, यानी कि टेंथ शेड्यूल, टेंथ शेड्यूल से रिलेटेड यानी कि anti defection law से रिलेटेड जो प्रोविजंस होते हैं, यानी कि कैसे उसको प्रोसीड करना है और कौन किस कमेटी के पास भेजना है, क्या करना है, ये सारा डिसाइड करने का काम जो होता है वो प्रेसिडेंट ऑफिसर करते हैं। और इस रूल को प्रेसिडेंट ऑफिसर उस हाउस में तीस दिन तक के लिए रखते हैं कि हाउस उस रूल्स पर डिस्कशन करे, अगर उस पर मॉडिफाई करना हो तो बताए, अप्रूव करना है तो कर सकते हैं और डिसअप्रूव करना हो तो भी कर सकते हैं। ठीक है, और इस anti defection law जब लागू होता है तो ये जो प्रोसीडिंग्स होती है, सारी की सारी प्रोसीडिंग उसी तरीके से होती है जब किसी मेंबर के अगेंस्ट प्रिविलेज ब्रीच करने का मामला आता है। ठीक है, अब ये सुन, अब एक चीज़ और ध्यान रखिए कि anti defection law लागू कैसे होता है। अब ये नहीं है कि मान लीजिए कि पार्टी ए से छोड़ के किसी पार्टी बी में कोई कैंडिडेट चला गया तो अब ये नहीं है कि प्रोसीडिंग, प्रेसिडिंग ऑफिसर अपने आप एक्शन लेगा। प्रेसिडिंग ऑफिसर अपने आप एक्शन नहीं लेगा। जिस पार्टी से ये छोड़ के गया है, यानी कि ए पार्टी से अगर छोड़ के गया है और ए पार्टी अगर कंप्लेन करे प्रेसिडिंग ऑफिसर के पास, तभी प्रेसिडिंग ऑफिसर उस पर कार्रवाई करेगा, अदरवाइज यहाँ पर प्रेसिडिंग ऑफिसर खुद से कार्रवाई नहीं कर सकता। ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। Now advantage of anti defection law, पहली चीज़ पॉलिटिकल पार्टी को कहीं ना कहीं कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस मिला। पहले पॉलिटिकल पार्टी जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में इनका जिक्र नहीं है, पॉलिटिकल पार्टीज का जिक्र आपको आरपीए एक्ट 1951 में आपको देखने को मिलेगा। तो कहीं ना कहीं जब anti defection law हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के टेंथ शेड्यूल में आया तो कहीं ना कहीं पॉलिटिकल पार्टीज को भी एक कॉन्स्टिट्यूशनल रिकॉग्निशन आपको देखने को मिलता है। एंटी डिफेक्शन या डिफेक्शन लॉ की वजह, डिफेक्शन की वजह से क्या होता है कि एक पार्टी से दूसरे पार्टी में लोग आते जाते रहते हैं, इसलिए आपको पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी देखने को मिलेगी। तो anti defection law की वजह से ही क्या हुआ कि जो पॉलिटिकल पार्टी है वहाँ पर आपको स्टेबिलिटी देखने को मिलेगी, करप्शंस वगैरह यहाँ पर आपको कम होते हुए नजर आएंगे। साथ ही साथ अब यहाँ पर यह भी देखेंगे कि एक पार्टी के पास ये अब फ्रीडम होता है कि उसमें से टू थर्ड लोग दूसरी पार्टी को ज्वाइन कर सकते हैं। इससे क्या होता है कि अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी, मान लीजिए ए पॉलिटिकल पार्टी अगर डेमोक्रेटिक लाइन पर डेमोक्रेटिक लाइन पर काम नहीं कर रही है, तो फिर यहाँ पर member two third, at least two third member दूसरी पार्टी को ज्वाइन कर सकते हैं जो डेमोक्रेटिक मुद्दों पर काम कर रही हो। ठीक है, तो ये, ये आपको कुछ तीन एडवांटेज आपको नजर आएंगे यहाँ पर anti defection law के।
क्रिटिसिज्म की भी बात हुई इसकी। क्रिटिसिज्म की क्या कि no room for dissent and freedom of conscience, यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि अब मेंबर के पास अपना जो विचार है उसका कोई महत्व नहीं रखता है। यहाँ जो पॉलिटिकल पार्टी के जो विचार होंगे वही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब पॉलिटिकल पार्टी ने कहा कि इस बिल पर आपको इसके अगेंस्ट में वोट देना है, तो आपको अगेंस्ट में ही वोट देना है। आप उसके फेवर में वोट देना चाहते हैं तो नहीं दे सकते हैं। तो एक तरीके से आपकी जो एक पर्सनल फ्रीडम हुआ वो यहाँ पर रोक दी जाती है। साथ ही साथ इंडिविजुअल और ग्रुप डिफेक्शन में आपको फ़र्क देखने को मिलेगा। अगर कोई एक इंडिविजुअल मेंबर पार्टी छोड़ के जाता है तो anti defection law उस पर लागू होगा, लेकिन अगर किसी पार्टी के टू थर्ड मेंबर्स अगर पार्टी छोड़ के जाते हैं तो उन पर defection law, anti defection law लागू नहीं होगा। तो इस तरीके से इंडिविजुअल और ग्रुप डिफेक्शन में आपको फ़र्क देखने को मिलेगा। ठीक है, इंडिपेंडेंस मेंबर जो होते हैं और पार्टी मेंबर्स जो होते हैं, इन दोनों में फ़र्क हो गया। अब जो इंडिपेंडेंस मेंबर जो होते हैं वो किसी पार्टी को ज्वाइन करते हैं तो यह anti defection law लागू होता है, लेकिन कोई पार्टी मेंबर जब किसी पार्टी को छोड़ते हैं तो उन पर anti defection law लागू होता है। तो यहाँ पर आपको फ़र्क देखने को मिलेगा मिलेगा। ठीक है, अब कोई मेंबर अगर पार्टी से बाहर की कोई एक्टिविटीज़ हैं वो करता है तो उन पर एंटी डिफेक्शन के तहत डिस्क्वालिफिकेशन नहीं हो सकता। ठीक है, तो आए दिन ये मेंबर्स जो होते हैं पब्लिकली कुछ ना कुछ बोलते रहते हैं, तो आउटसाइड पार्टी अगर कोई काम कर रहे हैं तो उन एक्टिविटीज़ के बेसिस पर डिस्क्वालिफिकेशन नहीं हो सकता। ठीक है, अब यहाँ पर यह भी रहता है कि जो प्रेसिडेंट ऑफिसर होते हैं, हो सकता है कि डिसीजन लेते समय वो बायस्ड हो जाएं, या फिर जो लीगल इशूज़ हैं एंटी डिफेक्शन से रिलेटेड वो उनको पता ना हो, तो उनके डिसीजंस गलत हो सकते हैं। तो इन सब मुद्दों पर आपको anti defection, anti defection law को यहाँ पर क्रिटिसाइज़ किया जाता है। जैसा मैंने आपको पहले बताया कि नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट 2003 के तहत में कुछ प्रोविजंस ऐड किए गए थे, तो इसके तहत इस पार्टी स्प्लिट का भी प्रोविजंस ऐड किया गया था, वो हम पहले पढ़ चुके हैं। यहाँ पर एक चीज़ और ऐड की गई थी, limit to the size of council of ministers and debar defectors from the holding public office. इसका मतलब ये हुआ कि जो anti defection law के अंडर में डिस्क्वालीफाई हो सक हो चुके हैं, अब वो किसी भी तरीके की मिनिस्ट्री वगैरह ज्वाइन नहीं कर सकते, मेंबर नहीं बन सकते। ठीक है, लिमिट भी बताया गया, लिमिट हुआ maximum 15% of total strength. चलिए, तो टोटल नंबर ऑफ मिनिस्टर्स कितने होंगे, चाहे वो पार्लियामेंट हो चाहे वो स्टेट की असेंबली हो, तो दोनों केस में मैक्सिमम मेंबर मिनिस्टर जो होंगे वो 15% होंगे उस असेंबली या लोकसभा की टोटल स्ट्रेंथ का, इससे ज़्यादा नहीं होंगे। ठीक है, स्टेट के केस में मिनिमम जो होगा वो बारह होगा और मैक्सिमम पंद्रह परसेंट से ज़्यादा नहीं होगा। ये बारह परसेंट नहीं है, बारह नंबर है, ठीक है। लेकिन दिल्ली में आप देखिएगा दस परसेंट है, यानी कि सेवन, तो एक्सेप्शन है। ओके, तो उसी तरीके से अब एमपी अगर डिसक्वालीफाई होते हैं anti defection law के अकॉर्डिंग तो वो किसी भी मिनिस्ट्री के पद पे नहीं हो सकते। उसी तरीके से स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में भी कोई एमएलए अगर डिसक्वालीफाई होता है डिफेक्शन के मुद्दे पर तो वह भी किसी भी मिनिस्टर के पद पे अपॉइंट नहीं हो सकता। साथ ही साथ अगर कोई मेंबर डिस्क्वालीफाई होता है एंटी डिफेक्शन के मामले में तो वो किसी रिम्यूनरेटिव पॉलिटिकल पोस्ट को भी ज्वाइन नहीं कर सकता। रिम्यूनरेटिव पॉलिटिकल पोस्ट का मतलब क्या हुआ? रिम्यूनरेशन का मतलब होता है मॉनेटरी बेनिफिट। तो ऐसा कोई पोस्ट जो स्टेट गवर्नमेंट या central government के अंडर में है जिसके लिए सैलरी मिलती है या कोई रेवेन्यू या कोई मॉनेटरी बेनिफिट होता है, तो वैसे कोई पोस्ट पर भी ये मेंबर नहीं ज्वाइन कर सकते, ठीक है। तो ये था आपका पूरा का पूरा मामला anti defection law से रिलेटेड, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट मिलते हैं, प्रेशर ग्रुप चैप्टर होगा। तब तक thank you, best of luck.